हाई फ्रेंड इस्टाउन वर्किंग चैनल पर आपका फिर से स्वागत है तो दोस्तो आपको आपको इस्टेप में डिजाइन कैसी दिया जाता है तो दोस्तो अपनी ये पट्टी तीन इंची की पट्टी लेते हैं हम सबसे पहले उसमें हमने ये देखिया हाफसेट फार्ड रखा है इसमें 6 में बाला हाफसेट निकला हुआ है तो दोस्तो हम आपको पूरा इस्टेप बना के देखाएंगे कि step में कैसा design देना चाहिए बहुत बड़िया design लगता है दोस्तों हम आपको पूरा step भी बना के देखाएंगे तो यार आप देख सकते हो कि हम हमारी ये तीन इंची वाली पट्टी में अब कांत्रा निकाला जा रहा है कि इसमें कांत्रा हमें बहुत साबदानी से बनाना पड़ता है ताकि हमारा कांत्रा देखने में अच्छा और ठीक लगे क्योंकि ये बहुत बारीक से निकलता है तो आप देख सकते हो हमारा काम दुआदार चल रहा है यहाँ पर देख सकते हम किस तरह कांत्रा निकाला जा र रहा है यहां पर इसमें कात्रा भी बहुत बढ़िया देखता है देने पर तो दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारा इस्टेप बनने जा रहा है आप देख वीडियो पर बने रहे वीडियो को बगर कट के हुए आप देख सकते हमने पट्टी कच्ची कर रहे हैं दोस्तों पट्टी को कच्ची करने में भी हमारा टाइम लगता है तो देखिए आप पट्टी को गुनिये में कि जा रही है अभी तो पट्टी हमारी गुनिये में होगी तभी ठीक हो लगेगी दिखने में भी अच्छी लगेगी सामने से वी अच्छी लगगी वही पट्टी गुनिये में यह की नहीं है कि हमने इस पट्टी City की गुनिया भी कर दी गई है दोस्तों देख सकते हो आप आपको इसको पक्का करके भी देखाएंगे अभी हम इसको कच्छा कर रहे हैं कि दोस्तों चारों वगलते इसको गुनिये में करना पड़ता है अब देख सकते हूं कि हमारे इस्टाउन बर्किंग चैनल पर बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आएंगी बहुत सारी वीडियो आएंगी इस तरह कि हम आपको कि बहुत वीडियो मिलेंगी ऐसी आप देख सकते हो हमारे मिस्त्री किस तरह से लगे हुए है तो दोस्तों हम अभी इसको सेट करने जा रहे हैं आप देख सकते हो हम आपको इसको पक्का करके भी देखाएंगी कि इसको पक्का कैसे किया जाता है आप देख सकते हैं दोस्तों किस चीज से पक्का करते हैं किस चीज लगाई है हमने क्या चीज नहीं लगाई हम आपको पूरी वीडियो देखते रहो हम आपको सब कुछ बता देंगे यह दोस्तों आप देख सकते हो हमारी पट्टी पक्की भी हो चुकी है अब इसको हम अच्छी तरीका से रगड़ेंगे ताकि हमारा जॉइंट कहीं दिखे नहीं क्योंकि इससे जॉइंट भी बहुत बारी काता है यह हमारी L-Tab वाली पट्टी है ताकि इसको भी हम लगा दे तो इसको भी हम पक्का करने जा रहे हैं आप देख सकते हो वीडियो पर बने रहे बिगर कट किये हुए तो दोस्तों आप यह देख सकते हो कि हम L-Tab वाली पट्टी को गुमाने जा रहे हैं यह देखिए हमने L-Tab वाली पट्टी भी अब इसमें फिट कर दी गई है दोस्तों और हम आपको सब कुछ दिखाएंगे इस पट्टी में हमने क्या-क्या लिया है क्या नहीं लिया कौन सा केमिकल है बहुत मच्पूती रखता है यह केमिकल और यह हम जीना भी आपको लगा के दिखाएंगे कि जीना लगा हुआ किसा लगता है अच्छा लगता है बुरा लगता है तो दोस्तों वीडियो पर बने रहें आप देख सकते हो यह हम यह हमारी टीनेक्स है जो हम इसको मैचिंग पत्थर का मैचिंग करके मिला रहे है इसमें ताकि हमारा जोइंट खराब ना देखे इसको पहले हमने मैच किया है कलर डाल के पूरा मैच किया है आप देख सकते हो इसमें कलर भी डाला जा रहा है ताकि कि हमारा पूरा में चोजाए हमारा जर्ण्ट का पता नहीं चले लेजिए तो आएए दोस्तो अब हम आपको इस्टेफ जीने को लगाने जा रहे हैं सबसे पहले इसका लेवल उतारते हैं कि लेवल उतारने के बाद हम सीधी को चालू करेंगे दोस्तो यह अपना जीना है कि हम इसको लगाने जा रहे हैं आइए दिखाते हैं हम आपको कैसे जीना लगाये जाता है अभी हम इसकी लेविल उतारने जा रहे हैं दोस्तों लेविल करके और हम आपको जीना देखाने जा रहे हैं देख सकते हैं दोस्तों हमारा जीना कितना बड़िया लग रहा है कितना दिखने में भी मस्त लग रहा है दोस्तों आप देख सकते हो यह जीना कितना अच्छा लग रहा है देखने में भी आप अपने घरों में भी यह डेजाइन दे सकते हो यह देख सकते हैं हमारा जीना लगता हुआ जा रहा है उपर की तरफ हाघ यह बहुत बढ़ीया देजाइन है दोस्तों इसमें ज्धाव करने की ज़रत नहीं है अपनी 3 Emer good अपनी पत्ति रहेगी उसमें में का वाला अ फिस में बाल कर नी रहेगी ऑसको बहुत हुआ मस्त देखेगा छे ए मि तिन इंची वाली पट्टीं अपना राइजर बोलते हैं आपना इंची वाली पट्टी ऑन एतुन वासा राइजर बोलते हैं दोस्तो रॉत अच्छे से लगता हुआ जा रहा है और दिखने में बहुत अच्छा लगेगा बहुत ही अच्छा लगेगा दोस्तों अब भी इसको कहीं भी लगा सकते हो कैसे भी लगा सकते हो बहुत दिखने में अच्छा लगेगा कहने का मतलब यह है कि हमारा जीना दिखने में भी बहु आपको चौकी में क्या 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 कैसे लगती है तो आप देख सकते दोस्तों यह अपनी चौकी यह जो कि इसको पक्की की जा रही है कि इसमें कि सफेश सिमेंट वाला गोल दिया रहा है ताकि हमारा पत्तर इसकी पकड कर सके कि तो भेंट आप देख सकते हो कि हमारा पत्तर लग चुका है अल्रेडी ठुकने जा रहा है तो दोस्तों हम आप पत्तर को देखिए